मेश राशे आज एक उपियों की दिन होगा आज आप रजनात्मक और निश्कपट तरीके से अपने कारिस्थल पर समस्याओं का हल्क होजेंगे जो की आपके कारिकाल में सराह जाएगा व्रिशव राशी आज फैसला लेने का दिन है आप पिछले सब्ताह से कई चीजों के बारे में चिंता कर रहे हैं आज कोई ऐसा फैसला लेना पड़ सकता है जो शुरू में काफी कटोर लगे आज का दिन नौकरी से संबंदित कारियों के लिए काफी अनुकूल है आपने हमेशा से इमानदारी और मेहनत के साथ काम किया है और अतीत में हलाकि आपको उतना फ़ल नहीं मिला लेकिन अब भागे आपके लिए स्थितिया अनुकूल करेगा आपकी काफी सारी परियोजनाए सफलता के साथ फलित होंगी और आज का दिन अपने वरिष्ट अधिकारियों और अपने से नीचे कारेपद पर तैनात सहकर्मियों से प्रशन साब पाने का समय है मिथुन राशी आज आपको लक्षियों को पूरा करने के लिए मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है उन शेत्रों को देखे जहां पहले आपने कारे नहीं किया है अन्वेशन आपके लिए आज महत्वपून रहेगा आपको कुछ सार्थक मिल सकता है अगर आप अपनी नौकरी स्थाना अंतरन की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन काफी शुब होगा आपको शीकरी है एक नई नौकरी या नए कार्याले में भूमिका मिल सकती है करक राशी आपको आज आपके कारिक शेत्र में एक मुल्यवान सुझाओ किसी निकित व्यक्ति जो आपके दिल के बहुत पास होगा उससे मिल सकता है अगर आप उसकी बातों को ध्यान पूर्वक सुनेंगे तो आगे जाकर आपके भविश्य में इसका अनुकूल प्रभाव पर सकता है आपको उरती हुई धुन्द को हटाना है और गंभीरता से भले और बुरे के बारे में सोचना है किस दिशा में आपका नौकरी या कारिक्षेत्र जा रहा है इस पर भी विशेश रूप से विचार करना है विवेकपूर्ण तरीके से अपने कारिक्षेत्र के बारे में सोचना समय की प्राथ मिकता है सिंग राशी अपनी आखें खुली रखें आज आपकी मुलाकात अपने सपनों के साथ ही से हो सकती है प्रेमपानी की संभावना आज प्रवल है आज आपको विविन भूमिकाओं का क्रियानवन करना पड़ सकता है इसलिए दोस्तों से मदद लेने में संकोच न करें विसफलता की रास्ते पर आपको एक मजबूत समर्थन दे सकते है चात्रों के लिए ये एक अच्छा दिन हो सकता है उन्हें एक प्रतिष्टित संस्थान से डिपलोमा या डिग्री प्राप्त होगी इन स्थितियों की वज़े से उच्छ भुक्तान नौक्रियों में भी अवसर बढ़ रहे है कन्या राशी आपकी जीवन में कोई ऐसी स्थिति आने वाली है जब आपको सीधे, तुरंत और अति सक्री रहकर फैसला लेना होगा आपके एहम को आज पूरी तरह से त्रिप्ती मिलेगी क्योंकि आपके नेतरित्व और संगठन के लिए पहमुल्य योगदान के लिए आपको पुरुस्कृत किया जाएगा आप परदे के पीछे रहकर अच्छी तरह से काम नहीं कर सकते हैं इसलिए आपको अपनी प्रतिभा और ख्षमता अपने विभिन बुद्धों में जिस पर आप अभी कारे कर रहे हैं उस वी पर दिखानी होगी तुला राशी दिन की शुरुवात उलजन से होगी आज कोई आध्यात्मिक प्रवृती वाला व्यक्ती आपके बचाव में आएगा आपका मार्ग दर्शन करेगा आज आप एक आमंत्रक की भूमिका में रहेंगे इसलिए एक मेजबान की जगह एक आयोजग की भूमिका में रहें विश्चिक राशी, घर पर पवित्रता का वातावरन बना रहेगा और चिंताय नहीं रहेगी कुछ समय से आप जूट बोल रहे हैं आज आप आए के नए तरीकों का लाब उठाने के लिए अपने निर्णे में नया पन ला सकते हैं आप में अपनी ताकत या कुर्सी का आनन्द लेने के लिए दिवाना पन रहेगा और वो काफी सशक्त होगा आपकी वित्ती स्थिती किसी भी अन्य दिन की तरह समाने रहेगी धनुराशी, आपको अपने काम से प्यार है और आप अच्छा काम कर रहे हैं हलाकी विप्रीद ग्रह आपके कारिस्थल में अस्थाई गरबड़ी का कारल बन सकते हैं इन शनिक भावनाओं के आधार पर किसी भी आवेगी निर्नल लेने से बचें आप अपने कारिस्थल पर अपने गुस्से को काबू रखे और विचलित करने वाली स्थितियों को दरके नार करें अन्य था आप एक ऐसी नौकरी को त्याग सकते हैं जिसको आप बहुत प्यार करते हैं मकर राशी, आप स्रिजनात्मक उलजा से भरपूर हैं अपनी कलपना शक्ती का उपयोग करें आज आपको अपने कारिस्थल से संबंदित कारि में अपने मित्रों और सहकर्मियों से सहायता मिलेगी आप उनको अपना आभार देना न भूलें और बदले में आप भी समय पढ़ने पर उनकी सहायता करें धन एवं नगदी प्रवाह में आज सुधार आएगा इस दिन आपको अपने अनावश्य खर्चों पर भी लगाम लगानी होगी क्योंकि आप अच्छा कमाएंगे पर साथ साथ आपके खर्चे घटाने आपके लिए मुश्किल हो जाएंगे कुम्भराशे बहुतिक सुविधाओं की और ध्यान देने के लिए ये काफी अच्छा समय है आपकी विद्धिय नियोजन और कड़ी मेहनत ने रंग दिखाया है जो लोग पहले आप पर शक करते थे और आपके निर्णे से सहमत नहीं होते थे वे आपके तर्क और दूर दच्छता की आपकी शक्तियों से आज प्रभावित होंगे विद्धिय सफलता की इस अवधी का आप आनंद लें आज आप विलास्ता से संबंदित वस्तुओं पर व्याई कर सकते हैं जो आप लंबे समय से करना चाह रहे थे मीन राशी आप पिछले कई दिन से बेचैन और नाखुष सानुभव कर रहे हैं लेकिन आज आपका रुख इस समस्या को और अदे कंबीरता से लेने का है चीजें आपके अनुसार काम नहीं कर रही जैसे कि अपने योजना बनाई थी लेकिन आपको इस कारण से आकरामक नहीं होना चाहिए क्योंकि इस से आपके सारे प्रयास बरबाद हो सकते हैं कारे में प्रगती के लिए आपको धहरी किया शकता होगी लेकिन ये इतनी आसानी से आपको नहीं मिलेगा आपसे कम प्रतिभाशाली व्यक्ति आपके समक्ष आ सकता है जिसके पास काफी ताकत होगी लेकिन समय की मांग है कि इस व्यक्ति के साथ विवाद में न उलजे जो कि आपके स्वेम के सर्वोत्तम हित में नहीं होगा